अगर मैं पूछों कि इन में से कौन सा sentence सही है तो आप क्या कहेंगे Friends, what complain एक ऐसा word जिसका use हम अपने daily life में बहुत करते हैं बट अकसर learner इस बात को लेकर confused रहते हैं कि complain के बाद to लिखना चाहिए या against, off लिखना चाहिए या about तो आई ये friends देखें कि आप किस condition में complain के बाद क्या pray position का इस्तेमाल करेंगे Friends, अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करें, bell icon को hit करें ताकि मेरा latest video आप तक सबसे पहले पहुंच सके What complain के साथ आप to और against दोनों का use तब करेंगे जब आप complain किसी living noun के बारे में कर रहे हों जैसे अगर आपको कहिना हो कि वह मेरी शिकायत कर रहा है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे He is complaining to me या He is complaining against me वह मेरी पडोसियों की सिकायत कर रहा था तो इस sentence के लिए आप कहेंगे He was complaining against my neighbors या He was complaining to my neighbors तो friends आपने सीखा कि आप complain के बाद to या against का use तब करेंगे जब आप शिकायत किसी living noun की कर रहे हैं अगर हम बात something की करें यानि non living noun की करें तो आप complain के बाद of या about का use करेंगे जैसे वह लोग water supply की शिकायत कर रहे हैं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे They are complaining about water supply आप ये भी कह सकते हैं They are complaining of water supply वह लोग इस काम की शिकायत कर रहे हैं तो sentence के लिए आप कहेंगे They are complaining of this project या They are complaining about this project तो friends उमीद करता हूँ कि आपको यह बात समझ में आया कि complaint के बाद आप to, against, of और about का use करेंगे लेकिन to और against का इस्तमाल living noun के साथ वही of या about का use आप something यानि non living noun के साथ करेंगे तो friends उमीद करता हूँ कि यह topic आपको शांदार तरीके से समझ में आया friends अब आप play store से मेरा English speaking course का software भी download कर सकते हैं जिसका link मैंने description में दिया हुआ है फिर मिलते हैं कुछ और अच्छा interesting lesson के साथ तब तक के लिए, bye